Hello guys, welcome to all of you in learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे ट्रायंगुलर बेस्ड seating arrangement, वो भी Variable के साथ, ठीक है, वो भी Variable के साथ, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या देख लिया है? सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, रेक्टेंगल, ठीक है, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, सिंगल रो और डबल रो, ठीक है। इसमें भी मैंने आप लोगों को बिल्कुल एक एक करके बताया। सबसे पहले हम लिए थे सर्कल वाला, उसमें इन साइड पढ़े थे, आउट साइड पढ़े थे, उसके बाद इन साइड प्लस आउट साइड पढ़े, ठीक है। उसके बाद वैसे ही स्क्वायर का करे, फिर रेक्टेंगल का करे, फिर ट्रायंगल का, फिर सिंगल रो, डबल रो, ठीक है। इसमें भी नॉर्थ देखा, एक बार साउथ, साउथ देखा, फिर एक बार नॉर्थ प्लस साउथ देखा, ठीक है। एक एक करके हमने सबके तीन तीन चार चार पार्ट बना के सारे seating arrangement कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा सबसे पहले सर्कल का विथ Variable, ठीक है। उसके बाद स्क्वायर का Variable पढ़ लिया, फिर रेक्टेंगल का Variable. आज हम क्या पढ़ेंगे, ट्रायंगल वाले क्वेश्चन, वो भी Variable के साथ, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंगल रो डबल रो पे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज का हम क्या करते हैं, स्टार्ट कर देते हैं अपना क्लास, ठीक है। तो ये रहा आप लोगों के सामने क्वेश्चन हिंदी पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। उसके बाद हम बढ़ते हैं अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। ये रहा हमारा इंग्लिश का क्वेश्चन, ठीक है। आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है। हम क्या करेंगे, इसको पढ़ते जाएंगे और सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। P Q R S T and U R six friends, ठीक है। ये क्या है, छः व्यक्ति हैं। कौन कौन है, P Q R S T U, ठीक है। क्या बोल रहा है, sitting around a triangular table. ये बैठे हैं किस पे हैं, ये बैठे हैं ट्रायंगल पे, ठीक है। ट्रायंगुलर टेबल है उस पर ये बैठे हुए हैं। किस तरीके से बैठे हैं, the persons who are facing outside seats at the corner. बोल रहा है कि जो आउटसाइड देख रहे हैं वो कहाँ बैठे हुए हैं, कॉर्नर पे। कॉर्नर वाले मैंने बना लिया, कहाँ देख रहे हैं, आउटसाइड, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, and the person who are facing inside seats at the middle side. Middle side वाले कहाँ देख रहे हैं, अंदर की ओर देख रहे हैं, ठीक है। तो हमने बना लिया अंदर की तरफ, ठीक है। छः व्यक्ति थे, तीन बैठे हैं कॉर्नर पे, वो देख रहे हैं बाहर की तरफ, तीन बैठे हैं मिडिल पे, वो देख रहे हैं अंदर की तरफ, ठीक है। और क्या बोल रहा है अब आगे, each of the each has different profession, C A, C S, lawyer, I A S, pilot और डॉक्टर। ये क्या है, इनके पास अलग अलग प्रोफेशन है। इनके क्या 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 है वो प्रोफेशन, एक है सी ए, एक है सी एस, एक है लॉयर, एक है आई ए एस, एक है पायलट और एक क्या है डॉक्टर, ठीक है।
इतने छः इनके प्रोफेशन दिए हुए हैं, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ से इसके आगे क्या चालू हो गया, P is second to the right of C A. अब क्या करेंगे हम, अब क्या करेंगे, इन सारी इन्फॉर्मेशन को हम किनारे पे लिखते जाएंगे जल्दी जल्दी, ठीक है। तो चलिए लिखना हम क्या कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। आप लोगों को कहीं पे भी कोई भी दिक्कत आए क्वेश्चन तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि मुझे यहाँ पे दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो चलिए मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। क्या बोल रहा है, P is second right of C A. P कहाँ बैठा हुआ है, पी बैठा हुआ है सेकंड राइट पे, किसके, सी ए के, ठीक है, हमने लिख लिया। अब जल्दी जल्दी हम सारी इन्फॉर्मेशन नोट करेंगे जिस जिसके बाद हमें क्या है, बार बार क्वेश्चन को देखना ना पड़े, ठीक है। हम डायरेक्ट क्या करेंगे, यहीं से ही अपना सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए और पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। P is second to the right of C A हो गया, हु लिखा है, अब सी ए लिखा है, उसके बाद हु, तो ये हु किसके लिए यूज़ हो गया, सी ए के लिए। क्या बोल रहा है कि सी ए जो है who is neighbour of doctor of pilot. अब बोल रहा है कि सी ए क्या आएगा, नेबर आएगा, ठीक है। सी ए क्या आएगा, नेबर आएगा। किसका किसका नेबर आएगा, डॉक्टर का और पायलट का, ठीक है। डॉक्टर का और पायलट का हमने लिख लिया, चलो ये और लिख लेते हैं, ठीक है, डॉक्टर का और पायलट का। अब क्या बोल रहा है, S is neither C S, मतलब बोल रहा है कि एस तो क्या हो, ना ही सी एस हो, और क्या बोल रहा है, नॉट डॉक्टर, मतलब एस सी ए भी नहीं है और डॉक्टर भी नहीं है, हमने लिख लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है कि एंड सीट्स, अब किसकी बात हो रही है, एस की। एस क्या है, सी एस भी नहीं है, डॉक्टर भी नहीं है, पर बैठा कहाँ है वो, थर्ड लेफ्ट ऑफ पी। तो एस कहाँ बैठा है, एस बैठा है थर्ड लेफ्ट ऑफ पी के, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, T is neighbour of R. अब इसने बता दिया टी किसका पड़ोसी है, आर का नेबर है, मैंने लिख लिया टी नेबर है, एन ई आई लिखा, मतलब क्या है, नेबर है उसका आर का, ठीक है। C S who is facing inside. अब मुझे क्या पता चल गया, सी एस कहाँ देख रहा है, जो सी एस है वो कहाँ देख रहा है, इनसाइड, मैंने लिख लिया I N, ठीक है। क्या बोल रहा है, सीट्स एडजेसेंट टू आर, मतलब आर के पास बैठा है, मतलब सी एस क्या है, नेबर आ गया किसका, आर का, हमने लिख लिया सी एस नेबर है आर का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, C A is facing opposite direction of C A. जो सी ए है, जो भी बंदा होगा C A, P Q R S T U में से जो भी सी ए होगा वो क्या है, अपोजिट डायरेक्शन पे देख रहा है सी एस के। अगर सी एस इन साइड देख रहा है तो सी सी ए कहाँ देखेगा, आउटसाइड। अगर सी एस आउटसाइड देख रहा है तो सी ए कहाँ देखेगा, इनसाइड। अब मुझे पता है क्या सी एस कहाँ देख रहा है, बिल्कुल पता है, इसने पहले बता दिया है कि सी एस जो है वो इनसाइड देख रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सी ए का फेस कहाँ कर लेंगे हम, आउटसाइड, ठीक है। सी ए का मैंने लिख लिया, सी ए किधर देख रहा है, आउटसाइड, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है आगे, Q is third left of lawyer. अब बोल दिया इसने क्यू क्या है, थर्ड लेफ्ट पे है किसके, लॉयर के, मैंने लिख लिया एल ए डब्ल्यू, ठीक है, क्यू थर्ड लेफ्ट पे है लॉयर के। अब मैं कहाँ से स्टार्ट करूँगी, देखो सी ए के सेकंड राइट पे पी, सेकंड राइट लेफ्ट पता है, ठीक है। अब पता है क्या कि ये कॉर्नर पे बैठा है कि मिडिल पे, या फिर वो बाहर देख रहा है कि अंदर पे। अगर पता होगा तो हम यहाँ से क्वेश्चन अपना स्टार्ट कर देंगे, अगर नहीं पता होगा तो हमें दूसरे इन्फॉर्मेशन से क्वेश्चन अपना स्टार्ट करना होगा, ठीक है। सी ए के सेकेंड राइट पे बोल रहा है तो सी ए का फेस पता है क्या, बिल्कुल यहाँ पे दिख रहा है मुझे। सी ए कहाँ देख रहा है, आउटसाइड, तो मतलब सी ए को मुझे कहाँ लेना पड़ेगा, कहीं भी बाहर पे मैंने सी ए को जमा लिया, ठीक है। सी ए मैंने ऐसे लिख लिया, ठीक है। यहाँ पे सी ए आ गया, यहाँ पे कोई बैठा होगा, ठीक है, यहाँ पे कोई बंदा होगा, हमें नहीं पता। सी ए आउटसाइड हमने लिख लिया, इसे हम हटा देते, ये इन्फॉर्मेशन हमारी यूज़ हो चुकी है। और क्या बोल रहा है, देखो सी ए के सेकेंड राइट पे पी, ये बाहर देख रहा है तो ये वाला साइड उसका क्या हो जाएगा, राइट साइड। तो सी ए के सेकेंड राइट, ये फर्स्ट राइट, सेकेंड राइट पे कौन आ गया, पी, पी को भी हमने फिक्स कर लिया, ठीक है। ये समझ में आया सी ए के सेकेंड राइट पे पी। अभी क्या बोल रहा है, देखो ये वाली इन्फॉर्मेशन भी क्या हो गई हमारी, यूज़ हो गई, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, ए जो है सी, सॉरी सी ए जो है वो क्या है, नेबर है डॉक्टर का और पायलट का, मतलब डॉक्टर इधर आएगा तो पायलट इधर आ जाएगा, ठीक है, और पायलट इधर आएगा तो डॉक्टर इधर आ जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई, ये बात समझ में आई। सी ए नेबर है डॉक्टर का और पायलट का, ठीक है, हमने लिख लिया। और क्या बोल रहा है, देखो अब एस क्या है, सी एस नहीं है, डॉक्टर नहीं है, ठीक है, इससे मैं कुछ नहीं बता सकती। अब देखो पी की थर्ड लेफ्ट पे एस है, अब पी ये रहा, इसके थर्ड लेफ्ट पे ये बाहर देख रहा है तो लेफ्ट साइड कौन सा आ जाएगा, ये वाला, तो ये एक लेफ्ट, ये दूसरा लेफ्ट, ये तीसरे लेफ्ट पे कौन आ गया, एस आ गया, हमने फिक्स कर लिया एस को भी, ठीक है। ये समझ में आया, पी के थर्ड लेफ्ट पे हमने किसे लिख लिया, एस को, पी बाहर देख रहा था तो लेफ्ट साइड पे हमने लिख लिया थर्ड लेफ्ट पे एस को, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन भी हमारी यूज़ हो गई, ठीक है। और क्या बोल रहा है, देखो एस ना सी एस भी नहीं है और एस डॉक्टर भी नहीं है, मतलब एस क्या आना है, एस डॉक्टर नहीं है, यहाँ पे या तो पायलट बैठना था या तो डॉक्टर। अब एस डॉक्टर तो है नहीं, तो ये क्या आ जाएगा, पायलट, ठीक है। एस क्या आ गया, पायलट आ गया, तो हम यहाँ पे क्या लिख लेंगे, एस को पायलट लिख लिया मैंने, ठीक है। और तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो पायलट वहाँ पे आ चुका है तो पायलट यहाँ पे आना नहीं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा डॉक्टर, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया हमारा डॉक्टर, इतना फिक्स हो गया हमारा, यहाँ पे मैंने लिख लिया डॉक्टर, ठीक है। ये भी हो गया हमारा। सी एस क्या था, सी एस क्या था, सी एस भी नहीं था और डॉक्टर भी नहीं था, ठीक है। अब बोल रहा है देखो सी एस इनसाइड, यहाँ पे देखो सी एस नेबर है आर का और सी एस इनसाइड है, सी एस इनसाइड है, इनसाइड पे एक तो ये आना है, यहाँ पे तो डॉक्टर आ चुका है, एक ये आना है, यहाँ पे तो पायलट आ गया, तो सी एस कहाँ आएगा, डेफिनेटली यहाँ पे आएगा, ठीक है। एक डॉक्टर की प्लेस फिक्स है अंदर की तरफ, इनसाइड पे देख रहा है सी एस, और सी इन साइड पे और कौन कौन देख रहा है, पायलट और डॉक्टर तो फिक्स है और इन साइड केवल तीन ही लोग देख रहे हैं, तो बचा कौन, सी एस, तो सी एस को हमने यहाँ पे फिक्स कर लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, देखो इतनी बात हो गई, सी एस सी एस इनसाइड है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, सी एस नेबर है आर का। अब सी एस जब यहाँ पे है तो इसके यहाँ पे नेबर आ रहेगा क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो पी बैठा हुआ है, तो आर कहाँ जाएगा? यहाँ पे, ठीक है। आर कहाँ पे फिक्स हो गया? यहाँ पे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। सी एस नेबर है आर का। अब बोल रहा है टी नेबर है आर का, यहाँ पे बोल रहा है। अब आर ये रहा, इधर तो एस बैठा हुआ है, तो टी कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे, ठीक है। टी कहाँ पे आ गया? यहाँ पे। टी नेबर है आर का, ये भी हो गया। अब बची एक इन्फॉर्मेशन, वो क्या बोल रहा है, देखो लॉयर के थर्ड लेफ्ट पे क्यू है, ठीक है। लॉयर के थर्ड लेफ्ट पे क्यू है, यहाँ सी ए बैठा है, लॉयर आना नहीं, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे सी ए बैठा हुआ है, यहाँ पे लॉयर आना नहीं, यहाँ डॉक्टर बैठा हुआ है, यहाँ पे लॉयर आना नहीं, यहाँ पायलट बैठा है, यहाँ पे लॉयर आना नहीं, यहाँ सी एस बैठा है, यहाँ पे लॉयर आना नहीं। लॉयर के लिए कौन सी प्लेस बची है? दो ही प्लेस बची है। अगर मैं लॉयर को यहाँ पे ले लूँ, ठीक, तो लॉयर के थर्ड लेफ्ट, इसका फेस बाहर की तरफ है, तो लेफ्ट साइड कौन सा आ जाएगा? ये वाला, ठीक है। तो ये पहला लेफ्ट, दूसरा लेफ्ट, तीसरे लेफ्ट पे क्यों आना है, पर बैठा तो एस है, तो लॉयर यहाँ पे आएगा क्या? लॉयर यहाँ पे नहीं आएगा, तो हम क्या करेंगे, इसे हटा देंगे, लॉयर यहाँ पे नहीं आएगा। तो लॉयर कहाँ पे आ जाएगा? लॉयर आ जाएगा आर, ठीक है। मैंने लिख लिया लॉयर आर, ठीक है। लॉयर लिया, अब लॉयर क्या है, बाहर की तरफ देख रहा है, इसके थर्ड लेफ्ट लेना है, तो ये पहला लेफ्ट, ये दूसरा लेफ्ट, ये तीसरा लेफ्ट, यहाँ पे कौन आना है? क्यू। तो डॉक्टर कौन आ गया? क्यू। क्यू क्या है? डॉक्टर है, ठीक है। ये भी इंफॉर्मेशन यूज़ हो गया। अब बचा क्या क्या हमारा, देखो एक ही बंदा बचा है, पी हो, पी हो चुका है, ये रहा पी, ठीक है। क्यू हो चुका है, ये रहा क्यू, पी क्यू आर हो चुका है, ये रहा एस हो चुका है, ये रहा टी हो चुका है, ये रहा यू, यू बचा है तो यू आ गया यहाँ पे, ठीक है। यू कहाँ पे आ गया? यहाँ पे। और प्रोफेशन में कौन कौन से बचे इनके? सी ए हो गया है, सी एस हो गया है, ठीक है, लॉयर हो गया है, आई ए एस नहीं हुआ है तो आई ए एस आ जाएगा पी, ठीक है। पी क्या है? एक आई ए एस ऑफिसर है, ठीक है। इतना हो गया, पायलट हो चुका है, डॉक्टर हो चुका है। तो मेरी अरेंजमेंट कैसे बनी? मेरी अरेंजमेंट बनी क्यू जो कि क्या है, एक डॉक्टर है, यू जो कि क्या है, एक सी ए है, ठीक है, एस जो कि क्या है, एक पायलट है, ठीक, आर जो कि क्या है, एक लॉयर है, ठीक है, टी जो कि क्या है, एक सी एस है, और पी जो कि क्या है, एक आई ए एस ऑफिसर है, ठीक है। और ये यहाँ यहाँ पे बैठे हुए थे, ठीक है। और कॉर्नर वाले कहाँ देख रहे थे? बाहर की तरफ देख रहे थे, और सेंटर वाले, बीच वाले अंदर की ओर देख रहे थे, ठीक है। ये हमारी अरेंजमेंट फिक्स हो गई, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने क्या किया, कैसे एक एक इन्फॉर्मेशन को यूज़ किया और अपनी अरेंजमेंट कंप्लीट कर ली। तो जब भी एग्ज़ाम में आएगा आपको बिल्कुल ऐसे ही सॉल्व करना है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्फॉर्मेशन हमारी नोट कर लेंगे, फिर एक एक इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके हम करते जाएंगे, ठीक है। जब भी हम एग्ज़ाम देते हैं तो क्या रहता है, कंप्यूटर स्क्रीन पे क्या रहता है, लाइन से ऐसा लिखा हुआ रहता है, ठीक है। और वो भी क्या रहता है, हमें बहुत ज़्यादा समझ नहीं आ पाएगा। कब समझ नहीं आ पाएगा? जब हम एक बार क्या करेंगे, अपना रफ सीट पे देखेंगे अरेंजमेंट बनाने, फिर चलेंगे एक बार क्वेश्चन की तरफ, फिर आएंगे रफ सीट पे सॉल्व करने, फिर चलेंगे क्वेश्चन की तरफ। इससे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है और हम क्वेश्चन में फंस भी जाते हैं। इसलिए मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी, जब भी सॉल्व करें क्वेश्चन को सबसे पहले अपनी इन्फॉर्मेशन लिख लें। इसमें बहुत कम टाइम लगता है यार, मुश्किल से एक डेढ़ मिनट लगता है, पूरा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और एक डेढ़ मिनट में हमारी अरेंजमेंट बन जाती है, ठीक है। और वही अगर मैं बार बार देखूंगी, एक बार कंप्यूटर स्क्रीन, एक बार रफ सीट, तो क्या होगा, मेरा टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है और उस क्वेश्चन की भी गारंटी नहीं रहती कि सॉल्व हो भी पाएगा या नहीं, ठीक है। एक मिनट इस पर लगता है और एक से डेढ़ मिनट में हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को आज यहाँ पे हम एंड अप करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोग के लिए सेशन हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश करें, ठीक है। और सेशन पसंद आया तो इसे लाइक करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों को ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए क्लास को एंड अप करते हैं। कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.